ओम् एम् हिम् क्लिम् चामुंडाई विच्चे ओम् काल रात्री देव्याई नमो नमः ओम् काल रात्री देव्याई नमो नमः बोलिये काल रात्री मईयाँ की काल रात्री माने भगतों रूप धरा विकराल है काल रात्री रूप सात्वा भटन की प्रत्पाल है काल रात्री माने भगतों गेश खुले हुए आखों से अगली निकलती हुई भगतों मा काल रात्री को स्वरूप दिखने में चाहे कितना ही भयंतर हो परन्तु मातों अत्यंत करुणा मई और करुणा शाली है भगतों का कल्यान करती रहती है मा के तीन नेत्र हैं जैसा मैंने पहले भी बताया मा की श्वासों से अगनी प्रकट होती रहती है मा गर्धब की सवारी करती है दो हाथों में अभय और वर्मुद्रा है, तीजे हाथ में लोहे का काटा और चोथे हाथ में खड़क धारन की हुए अपने गले में विद्धुत के समान चमकने वाली माला पहनती है माता तो मा के इस विक्राल सुरूप के चर्णों का ध्यान लगाते हुए एक बार फिर बोलिए, बोलिए काल रात्री मैया की केश खुले हैं मैया जी के रैना तो बेशाल है मुक से अगनी निकल रही है फ्रिकुटी भी विक्राल है गरधब की करती है सवारी आथों में तलवार है असुरों का और पापियों का करती मा संधार है मैनों में अंगार है मा के मैनों में अंगार है मा के जीवा निकली लाल है काल रात्री मैया भगतों भगतन की पतिपाल है काल रात री माने भगतों रूप धरा विक्राल है काल रात री माने भगतों भगत जनों जब चंड मुंद शुम्ब निय शुम्ब और रक्तवी जैसे दैत्यों ने स्वर्ग पर अधिपत्य प्राप्त कर लिया देवी देवताओं को स्वर्ग से खदेल कर भगा दिया तब सभी त्री देवों की शर्ण मियार प्रिदेवो सहित देवी देवताओं ने मा पार्वती की आरादना की और प्राथना की कि उनके अंच से एक कुमारी कन्या जन्म ले जिनके हाथों इन असुरों का अन्त हो सकता है मा ने अपने हंच से देवी कौशिकी को प्रकट किया जिसे महाकाली का रूप दे दिया सभी देवी देवताओं ने अपनी शक्तिया दिव्य अस्त्र मा को प्रदान किया मा ने चामुंडारन चंडीवन चंड मुंड का विनाश कर दिया चंड के केश पकड मैया ने उसके शीश को काट दिया मुंड के भी शरीर को काटा कैट कुडों में बाट दिया शुम्ब आया मा को पकड ने मा के हाथों मार गया और निशुम्ब भी मा की खडग से भगतों फिर संधा रगया असुर सेन का बन गई मा हां सुरसेन का बन गई मा काल रातरी काल है काल रातरी मैया भगतों भगतन की प्रतिपाल है काल रातरी माने भगतों रूप धरा विक्राल है काल रातरी रूप सात्मा भगतन की प्रतिपाल है काल रातरी माने भगतों चंड मुंड शुम्ब निशुम्ब का मातों वद कर चुपीती परन्तु यह क्या असुर सेना तो अभी भी रण में डटी हुई थी उनका नेत्रत को रक्त बीज कर रहा था रक्त बीज वो दानव था भगतों जिसे बरदान प्राप्त था कि उसके रक्त की बूंद जहां जहां गिरेगी वहां वहां पर करोणों रक्त बीज पैदा होते चले जाएंगे मा जैसे ही रक्त बीज पर प्रहार करती उसका रक्त भूमी पर गिरता और करोणों रक्त बीज फिर खड़े हो जाते अब महा काली ने रक्त बीज का अंत करने का पुपाय सोचा मा ने काल रात्री का भयंकर रूप धारण किया मा का सिंग असुर सेना से युद्ध कर रहा था तो मा ने एक गर्धक की सवारी की और रक्त बीज के पीछे पीछे भागी भाकते हुए रक्त बीज की गर्दन में मा ने अपने लोहे का काटा फसाया जैसे ही रक्त बीज भूमी पर गिरा मा ने उसके केश पकड़े और अपनी खड़क से उसका शीश धड़ से काट दिया लेकिन उसके रक्त को भूमी पर नहीं गिरने दिया एक खपर में उसके सारे रक्त को धारण किया और उसका पान कर गई सभी देवी देवताओं ने मिलकर काल रात्री मैया के इस भयंकर रूप की जैजै कार करी गरधब पर असवार हुई मा असुर के पीछे भागी थी मार खडग तलवार से उसके शीश कमया काटी थी रक्त बाहर आया जो ही खपर में था धार लिया मुख खोली मा काल रात्री और रक्त का पान किया असुरों की सेना में भगतों मच गई हाहा कार है काल रात्री मैया भगतों जग की पालनहार है काल रात री माने भगतों रूप धरा विक्राल है काल रात री माने भगतों चंड मुंड शुंब निशुंब का वदकर मा का अचंत क्रोधित रूप हो गया था और उस पर रक्त भीज के रक्त का पान करने के बाद मा का क्रोध साथ में आसमान पर था भगतों अब तो देवी देवता भी घबरा गए थे कि मा का क्रोध कैसे शांत होगा ऐसे में भगवान भोले शंकर मा के मार्ग में लेट गए चलते चलते जब मा का पाऊँ शिव शंकर की छाती पर पड़ा तो मा का ग्रोध शान्त हो गया भक्त जनों सबने मिलकर मा काल रात्री के भयंकर स्वरूप की जैजेकार बुलाई मा के इसी काल रात्री स्वरूप का मा के नव दुर्गा नव रूपों में सक्तम रोज पे पूजा हर्चन किया जाता है मा का पूजन विदी विधान से करने से भक्तों को निर्भयता प्राप्त होती है भक्तों मा के पूजन में सुभे सुभे उठ जाईए स्नानाधी के पश्चाव स्वच्छ वस्त्र धारन कीजिए मा का आसन चौकी बिछाईए मा का बीज मंत्र आरती चालीस आगाईए और रात्री में मा का विशेश पूजन कीजिए मा को रात रानी का पुश्प भेट कीजिए क्योंकि मां को रात्री का पूजन अध्यंत सुहाता है तो एक बार फिर दोनों हाथ उठाकर मेरे साथ बोलिए बोलिए काल रात्री मैया की लाल बस्त्र से चोकी सजाओ मैया को बैटाओ जी अक्षत चंदन रोली मोली मैया को चड़ाओ जी गीका दीप जलाओ भगतों मां की जोत जगाओ जी वंदन करके काल रात्री चंदन तिलक लगाओ जी मां सच्ची सरकार है भगतों मां सच्ची सरकार है भगतों जग की पालन हार है काल रात री मैया भगतों जग की प्रतिपाल है काल रात री माने भगतों रूप धरा विक्राल है काल रात री माने भगतों झाल